नमस्कार दोस्तों, तो स्वागत है आपका Krishi Mitra इस यूट्यूब चैनल में। तो आज हम बात करने वाले हैं कृषि कल्याण से संबंधित सबसे महत्वपूर्ण योजना सरकार की, जो कि है प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना। तो आज हम इस योजना के बारे में जानेंगे कि ये योजना का, किस कारण से बनाई गई है, इसके फ़ायदे क्या है, इसके लिए कैसे आप लाभ उठा सकते हो, कौन से किसान इसका लाभ उठा सकते हैं और इसका लाभ किस प्रकार से आपको मदद करेगा। तो चलो शुरू करते हैं। तो प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना जो है, इसको माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने काफ़ी बढ़ावा दिया था। पिछले कुछ दिनों यह योजना काफ़ी चर्चा में भी रही थी। तो प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, जिसका उद्देश्य है हर बूंद से अधिक फसल, इस योजना को पहले प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना वेबसाइट पर प्रकाशित किया गया था। यानी कि जो पीएम के एस वाई की जो वेबसाइट है उस पर इसको P M K S Y dot government इस वेबसाइट पर इसको लॉन्च किया गया था। और उसके बाद इस योजना का विवरण के बारे में बात करें तो इस योजना का उद्देश्य आवेदक को अनुदान प्रदान करके बागवानी और कृषि में टपक और फव्वारा सिंचाई प्रणाली को बढ़ावा देना है, जिसे अपनाकर उत्पादन की गुणवत्ता और उत्पादकता में वृद्धि होगी। तो इस योजना का उद्देश्य यह है कि जो आवेदक है यानी कि जो किसान है, उनको टपक प्रणाली लगाने में अनुदान देना, यानी कि कुछ वित्तीय सहायता देना, ताकि उसे उस प्रणाली को अपना कर उसकी फसल की जो गुणवत्ता है वह भी बढ़े, उसकी जो उत्पादन है वह भी बढ़े। तो इसके लिए पात्र कौन है, कौन से किसान इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, वो देख लेते हैं हम। तो जैसे कि यहाँ पर पात्रता दी गई है, तो सबसे पहली पात्रता होगी आवेदक के पास राजस्व विभाग में पंजीकृत स्वयं के नाम पर भूमि भूमि के उचित दस्तावेज दस्तावेज हो, यानी कि जो खसरा होता है, सबसे पहली बात आपके पास आपके नाम का खसरा होना चाहिए। अब दूसरा पॉइंट आप देख लीजिए, आवेदक के पास मूल निवासी प्रमाण पत्र होना अनिवार्य है। जो निवासी प्रमाण पत्र होता है तहसील द्वारा, और जो डिजिटल, आजकल सब डिजिटल को ही मान्य किया जाता है, क्योंकि अभी जो ऑफलाइन होते हैं उन्हें मान्य नहीं किया जाता, तो आपके पास डिजिटल होना चाहिए।
इसके साथ साथ आप तीसरा पॉइंट देख सकते हो, योजना के तहत लाभार्थी को कुछ अधिक व्यय व्यय का वहन करने में सक्षम होना चाहिए। अगर मैं आपको आसान भाषा में समझाऊँ तो इसका मतलब यह कि किसान थोड़ा खुद से खर्चा करने में सक्षम होना चाहिए। कि मान लीजिए क्योंकि जो आपको सरकार दे रही है वो एक प्रकार का अनुदान दे रही है, पूरी राशि तो सरकार नहीं देगी, उसके ऊपर के जो खर्चा होगा वो आपको खुद को देना पड़ेगा, वो खर्चा आपको खुद को लगाना पड़ेगा। तो वो जो किसान है, जो आवेदक है, उसको उस खर्चे की क्षमता होनी चाहिए उसमें, तो इस योजना का लाभ वह किसान उठा सकता है। तो इस योजना का आप लाभ उठाने की प्रक्रिया क्या है, आप इसका आवेदन कैसे करोगे, इस प्रक्रिया में आप शामिल कैसे होगे? तो सबसे पहली बात है कि योजना के लाभों का ला योजना के लाभों का लाभ उठाने के लिए इच्छुक किसानों को आवश्यक दस्तावेजों का विवरण भरकर वेबसाइट, जो कि मैंने पहले ही आपको बता दी थी, P M K S Y dot government dot in, इस पर जाइए, या फिर ये पूरी की पूरी जो दी गई लिंक है, इस पूरी लिंक को आप टाइप करके जा सकते हो। हो सके तो मैं आपको यह डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पेस्ट कर दूंगा। इस पर आप ऑनलाइन पंजीयन कर सकते हो, या फिर किसान साइबर कैफ़े, जन सुविधा केंद्र, सी एस सी जो होते हैं, कृषक लोकवाणी से ऑनलाइन पंजीयन करा सकते हो। योजना के तहत लाभार्थियों का चयन, ये बहुत इम्पोर्टेंट बात है, सॉरी यह बहुत इम्पोर्टेंट बात है कि योजना के तहत लाभार्थियों का चयन पहले आओ पहले पाओ के आधार पर किया जाएगा। ये देखिए, पहले आओ पहले पाओ के आधार पर, यानी कि आप जो पहले आवेदन करेगा उसको लाभ मिलेगा, जो बाद में आवेदन करेगा अगर स्लॉट पूरे हो गए तो उसको नहीं मिलेगा। इस इस सिद्धांत पर ये योजना चलाई जा रही है। तो एक शर्त इन्होंने रखी है कि जिन लाभार्थियों ने पहले सूक्ष्म सिंचाई योजना के तहत लाभ ले लिया है उन्हें अगले दस वर्षों तक उसी भूमि पर सूक्ष्म सिंचाई प्रणाली स्थापित करने के लिए अनुदान नहीं किया जाएगा। तो जिन किसान भाइयों ने पहले ही सूक्ष्म सिंचाई योजना जो थी उसके अंदर जिन्होंने लाभ ले लिया है, जिसमें आवेदन करके उनको अनुदान मिल चुका है, उनको उसी भूमि पर सिंचाई लगवाने के लिए अनुदान नहीं मिलेगा। तो इसका मतलब ये नहीं कि आपने अगर पहले लिया है तो आपको नहीं मिलेगा, इसका मतलब यह कि आपने जिस खेत के लिए लिया है उस खेत के लिए दस साल से पहले आपको अनुदान नहीं मिलेगा। लेकिन आपका जो खेत होगा जिस जिस पर आपने नहीं लिया है तो आप हो सकता है उस पर आपको मिल जाए और मिल ही जाएगा। तो अगर इसकी अपन लाभ की बात करें तो इसका लाभ यह है कि कृषि में टपक और फव्वारा सिंचाई प्रणाली अपनाने के लिए अनुदान देना चाहती सरकार। तो यह जो आ, योजना है, यह कौन से डिपार्टमेंट से हैंडल हो रही है? तो यह department of agriculture, cooperation and farmers welfare, government of India, यानी कि जो अपना कृषि विभाग है उसके द्वारा यह योजना चलाई जा रही है। तो अपन बात कर लेते हैं कि कितने लोगों को इस योजना से फ़ायदा हुआ और कौन से कौन से महीने में अगर अपन देखें तो यह जो ग्राफ है यह बढ़ता चला गया है। आप अगर देखोगे अप्रैल से 2020 के अप्रैल से लेकर कि तो 2021 के मार्च तक काफ़ी बढ़ोतरी पाई पाई जाती है। आप देख सकते हो कि दोनों ग्राफ्स में काफ़ी बढ़ोतरी मिल जाएगी। संख्याएँ दोनों एक ही है पर फॉर्मेट दोनों के अलग अलग है ग्राफ्स के। तो जो ब्लू कलर में जो दर्शाया गया है, यह ब्लू कलर में जो यह दर्शाया गया है यह ड्रिप के लिए दिखाया गया है, और जो ये पीले कलर में दर्शाया गया है वह फवारा जो होता है उसके लिए दर्शाया गया है, और ये जो लाल रंग दिखता है यह दोनों को मिलाकर दर्शाया गया है। तो आप देख सकते हो कि मार्च 2021 की अगर हम बात कर लें तो ड्रिप इरिगेशन बूंद प्रणाली, बूंद बूंद प्रणाली में एक सौ इक्कीस दशमलव बत्तीस हज़ार हेक्टेयर ज़मीन को लाभ मिला है, और उसके साथ साथ जो फवारा सिंचाई है उसमें दो सौ अट्ठावन दशमलव छब्बीस हज़ार हेक्टेयर ज़मीन, और अगर अपन दोनों को मिलाकर बात करें तो तीन सौ उनासी दशमलव अट्ठावन हज़ार हेक्टेयर ज़मीन को लाभ मिला है, जो कि बहुत ही आ, मैं मानूँगा कि मतलब सफलतापूर्वक रही है ये स्कीम। तो आपको यह जानकारी कैसी लगी और आप इसके लिए आवेदन कर रखे हो, इसका लाभ उठा चुके हो या नहीं, ये भी मुझे कमेंट करके बताइए। जय जवान जय किसान।